नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक बार JHA Ji kitchen's में। दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले भी कई बार बताया कि खाना पकाना एक कला है और इस कला के द्वारा हम किसी आम रेसिपी को भी ख़ास बना देते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो आज उसी एक आम रेसिपी को ख़ास तरीके से पेश करूँगी मैं आप लोगों के सामने। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं कि आज की जो ये रेसिपी है बहुत ही आ, कॉमन है, बहुत ही हर कि, किचन में बनने वाली ये रेसिपी है। जी हाँ दोस्तों, gajar matar और aloo ki sabji तो बहुत ही कॉमन है, लेकिन मैं आज आपको बिल्कुल ख़ास ट्रिक से ये सब्ज़ी बनाना बताऊंगी, शेयर करूंगी आप लोगों के साथ और उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों, ये बहुत ही ख़ास ट्रिक से मैंने बनाई है, अगर आप भी चाहें तो इस खास ट्रिक से इसको बना सकते हैं और इसका जायका ले सकते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने जब मार्केट में बिल्कुल लाल लाल अच्छी अच्छी गाजर आई हुई ना, वो लेके धो के अच्छे से काट लिया है इसको और ये ताज़ी फ्रेश मटर ले ली है, इसको थोड़ा सा मैंने बॉईल कर लिया है। अगर आप फ्रोज़न मटर लेते हैं तो उसे बॉईल करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और ये आलू मैंने धो के छील के अच्छे से कट कर लिया है और चलते हैं हम अब इसको बनाते हैं। जी हाँ दोस्तों, एकदम ख़ास ट्रिक से और एकदम ख़ास रेसिपी बनाते हैं हम ये gajar matar aloo ki sabji, जो कि बहुत ही लजीज, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यूनिक है और कमाल का स्वाद आएगा आपको अगर आप भी इस तरीके से बनाएंगी तो। तो देखते हैं, कढ़ाई में हम ले लेते हैं, थोड़ा सा ऑयल ले लेंगे और ऑयल के साथ ही हम इसमें डाल देंगे हमारे आलू और गाजर। जी हाँ दोस्तों, तो सबसे पहले हम आलू को डालते हैं और आलू को हल्का सा गोल्डन ब्राउनिश होने तक इसको फ्राई करते हैं। तो दोस्तों, ये बिल्कुल ख़ास ट्रिक से बनाएंगे। gajar matar तो हर घर में बनते हैं और इस सीज़न में तो खासकर हर कोई बनाता है क्योंकि बहुत ही डिलीशियस ये सब्ज़ी होती है और हर किसी का अपना अपना तरीका होता है बनाने का। तो मेरा इस तरीके को, मेरे इस तरीके को अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये देखिए, एक गोल्डन सुनहरा कोटिंग होना शुरू हो गया है और यहीं पे हम गाजर भी फ्राई कर लेंगे। इसको भी हम पाँच मिनट के लिए फ्राई करेंगे, बहुत ही सॉफ्ट हो जाएंगे क्योंकि आलू और गाजर थोड़े हार्ड होते हैं नेचर से, तो इनको अगर हम फ्राई कर लेते हैं तो ये हमारे बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे, बहुत अच्छे से गलेंगे और हार्डनेस नहीं रहेगी इसमें और टेस्ट भी बढ़ जाएगा। जब हम किसी सब्जी को फ्राई करके बनाते हैं ना तो उसका टेस्ट बहुत बढ़ जाता है फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं आप, अच्छे से फ्राई कर लेते हैं और फ्राई करने के बाद ये देखिए पाँच मिनट हो गए हैं, इसका कलर भी चेंज हो गया है और अब हम इसको निकाल लेते हैं। निकालने के बाद यहीं पे हम इसमें सेम पैन में सेम ऑयल में डालेंगे इसमें जीरा। जी हाँ दोस्तों, ये देख सकते हैं, निकाल लेंगे हम पहले। और ये देखिए, निकालने के बाद हम इसी पैन में थोड़ा सा जीरा डाल लेंगे और यहीं पे हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा लहसुन काट के। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल इसी तरीके से आप भी लहसुन काट के डाल लें और यहीं पे हम एक मीडियम साइज़ का प्याज भी काट के डाल देंगे। थोड़ा सा इसको भूनने के बाद हम यहीं पे प्याज भी ऐड कर देंगे और ये लहसुन प्याज डालने से इसका स्वाद जो है बहुत बढ़ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसको आप चाहें तो बिना लहसुन प्याज के भी बना सकते हैं, उसमें भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। लेकिन मैंने यहाँ पे लहसुन प्याज का तड़का लगाया है, जो कि इसका एक अलग फ्लेवर आएगा, अलग सा टेस्ट आएगा। और ये देख सकते हैं आप कि एक टमाटर भी मैंने यहाँ पे डाल लिया है। तो बहुत ही गजब की रेसिपी है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो please like, share and subscribe. और ये देखिए, तो सबसे पहले क्योंकि मटर को हमने फ्राई नहीं किया था, तो यहाँ पे हम सबसे पहले मटर और टमाटर को एक साथ ही डाल देंगे, ताकि जो टमाटर है हमारे वो भी सॉफ्ट हो जाएंगे और जो मटर है जिसे हमने पहले से ही थोड़ा सा बॉईल कर लिया है, या यूँ कहें कि हाफ बॉईल कर लिया है, तो मटर और टमाटर दोनों ही एक साथ सॉफ्ट हो जाएंगे। तो दो से तीन मिनट हम इसको और भून लेंगे और भूनने के बाद यहीं पे हम अपने सारे जान पहचान वाले मसाले ऐड कर देंगे। ये देख सकते हैं आप, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और मिर्ची पाउडर, और थोड़ा सा ले लेंगे हम यहीं पे गरम मसाला। फ्रेंड्स, गरम मसाला आप थोड़ा ही यूज़ करें, क्योंकि इस सब्ज़ी का ना मीठा मीठा स्वाद जो होता है ना वही ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि गरम मसाले का की जो खुशबू होती है ना बहुत तेज़ होती है। तो अगर आप ज़्यादा लेते हैं तो उसमें सिर्फ गरम मसाले का टेस्ट ज़्यादा आ जाएगा। तो गरम मसाला आपको थोड़ा सा ही लेना है। तो ये देख सकते हैं आप, यहीं पे हम मसालों को इसी के साथ थोड़ा सा भून लेंगे और फिर हम इसको एक साथ करके मिला लेंगे। देख सकते हैं कितना अच्छा सा आ रहा है ना कलर। तो बिल्कुल इसी ट्रिक से आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा अपने gajar matar ki sabji। बहुत ही यूनिक रेसिपी है। तो है ना, एक आम रेसिपी को ख़ास बनाने की सारी ट्रिक्स है इसमें। तो ये देख सकते हैं, भुने हुए हमने आलू और गाजर को भी यहीं पे ऐड कर देंगे और थोड़ा सा हम चला लेंगे। जी हाँ दोस्तों, और इसको मैं ड्राई ही रखने वाली हूँ, तो इसलिए हम इसमें पानी तो ऐड करेंगे, लेकिन हम पानी को सुखा के फिर इसको सॉफ्ट कर लेंगे और ड्राई हम बनाएंगे, क्योंकि gajar matar ki sabji रसीली अच्छी नहीं लगती है मेरे हिसाब से। तो आप कैसा बनाते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये देख सकते हैं, इसको हम चला लेंगे। यहीं पे हम स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। नमक फ्रेंड्स अब डालना है, इस बात का ध्यान रखिएगा, क्योंकि जब हम सारी सब्जियां एक साथ डाल देते हैं तभी हमको नमक ऐड करना चाहिए, ताकि हमें क्वांटिटी के हिसाब से नमक का पता चल सके।
कि इतनी क्वांटिटी में हमें इतना स्वाद अनुसार नमक डालना है। अगर हम कम में ही डाल देंगे तो हमारे नमक का जो बैलेंस है बिगड़ सकता है। तो ये देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने डाला है थोड़ा सा आमचूर पाउडर। दोस्तों, गाजर में थोड़ा सा मिठास होता है, हल्का सा जो मिठास होता है ना, उस मिठास के साथ जो हम ये आमचूर पाउडर ऐड करते हैं ना, बहुत गजब का स्वाद आता है। तो इसको स्किप मत करिएगा, आप एक बार इस ट्रिक से भी बना के देखिएगा, आपके gajar matar ki sabji जो है बहुत ही यमी टेस्टी बनेगी। तो थोड़ा सा आमचूर पाउडर मिलाने के बाद यहाँ पे दो बार हम इसको अच्छे से चला लेंगे ताकि हमारे मसाले जो है अच्छे से मिक्स हो जाए। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे पानी मिक्स किया है और क्योंकि मैं इसको ड्राई ही बनाने वाली हूँ, रसीला नहीं बनाने वाली हूँ, ताकि हमारी सब्जियाँ जो है अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और इसको कवर करके मैं पाँच मिनट के लिए पका लेती हूँ। पाँच मिनट पकाने के बाद जो है ये बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे और खाने में बहुत ही डिलीशियस लगेंगे। तो देख सकते हैं ये बिल्कुल लागी लिपटी सब्जी हमारी बन के तैयार हो गई है। आपको पानी इसमें दिखेगा नहीं, लेकिन जो सब्जियां हैं इसमें मॉइस्चर अच्छा खासा आ गया है, तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे। तो है ना यूनिक ट्रिक, तो आप भी इसको ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही लजीज बनेगा। आप इस ट्रिक से अगर आप बनाते हैं अपने gajar matar ki sabji। जी हाँ दोस्तों, तो सब्जी हमारी तैयार है। गैस की फ्लेम को हमने ऑफ़ कर दिया है और यहीं पे हम धनिया पत्ती भी बारीक कटी हुई ऐड कर देंगे। धनिया पत्ती से जो इसकी खुशबू है सब्जी की बहुत ही अच्छी आएगी, एक फ्रेशनेस फील होगा आपको। तो धनिया पत्ती भी ऐड कर दे। और ये देखिए हमारी डिलीशियस सी gajar matar ki sabji बनके हो गई है तैयार। तो करते हैं इसको सर्व और आप भी इसको ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, बहुत ही आसान टिप्स के साथ मैंने इस कॉमन सब्जी को जो है यूनिक सब्जी बनाने की कोशिश की है। तो बहुत ही देखने में भी ये लजीज लग रहा है और यकीन माने खाने में भी बहुत ही टेस्टी लग रहा है। सभी मांग मांग के खाएंगे, उंगलियां चाट चाट के खाएंगे, क्योंकि वैसे भी ये सीजनल सब्जी है तो इसका जो स्वाद है बहुत ही अच्छा आता है। और gajar matar ki sabji तो हर घर में जो है फेवरेट है, आ, होती है सभी की। और ये देखिए मैंने यहाँ इसको लच्छा पराठा के साथ सर्व किया है और बहुत ही गजब का स्वाद बना है। तो मेरी रिक्वेस्ट पे आप इस रेसिपी को ज़रूर से बनाएं और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही लजीज, बहुत ही यमी, बहुत ही जायकेदार ये gajar matar ki sabji और बहुत ही आसान, आसानी से बनने वाले, आसानी से मिलने वाले इंग्रेडिएंट से तैयार होने वाली ये gajar matar ki sabji है। तो आप भी इसको ज़रूर बनाइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।